हाई फ्रेंट जाई जगर्ना दिलुस भाग में आपका स्वागत है आज हम देखने के लिए जाएंगे एक अन्नोखी फेस्टिबल जहाँ पर प्रभु गोपल जीव के साथ मातार उक्मणी के साधी होगी बहुत दुमदाम से आत्तासभाती होती है बड़ा सा मिला लगता है हजारों के संख्या में लोग के हम भीड़ो होते साध एसे फेस्टिबल आप लोगों ने कम ही देखा होगा जो हो रहा है ओडिशा का राजदनी भूबनेसर और पूरी जगर्ना धाम के बीच में एक गाउं है दांड मुकुन पर हो रहा है चलिए देखने के लिए चलते है अगर चैनल पर नए है तो सस्काइब कर दीजिए बेल आइकन पर जरू क्लिक करिए जैसे इसे कोई इंप्रोमेटिव वीडियो अप्लोड करूँ नोटिफिकेशन पहले आपके पास जाए अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, सेयर, सस्काइब कर दीजिए चलि दोस्तों अभी मैं मैं मेरा होमटाउन भूबनेसवर से जाहा रहा हूँ, चमपक दोयादोसी फेस्टिबाल देखने के लिए मैं मैं मेरा स्कूटी से भूबनेसवर से जाहा हूँ, जहां मैं जाहा रहा हूँ, उस गाहों का नाम है दांडम मुकुंदपर, भूबनेसवर से दूरी है लगबग 30 किलोमीटर और पूरी से दूरी है लगबग 34 किलोमीटर, कम से कम आधा हणडा 45 मिनिट लगता है वहाँ पहुँचने में चलिए अभी चलता है गाउं पहुँचने के बाद फेस्टिवाल का मज़ा लेते हैं अभी हम पहुँच गए दांडो मुकंदपूर गाउं के सामने ये देखे बोल लगा हुआ है एन्नेज के साइड में गाउं है भुबेनसर से 30 किलोमीटर आने के बाद ये गाउं आपको दिख जाएगा अगर पूरी से आप आ रहें सामने के तरब यहां से 35 किलोमीटर आने के बाद ये गाउं आप लोगों को दिख जाएगा भूबेनसर और पूरी के ठिक बीज में है गाओं पड़ता है चलिए अब गाओं के अंदर एंट्री करते है अभी हम पहुंच गए दांडो मुकंदपूर गाओं के अंदर जब गाओं के अंदर आप एंट्री करेंगे यह देखे सामने आपको बड़यासा मिठाई दुकान दिख जाएगी यहाँ से मिठाई कुछ घर के लिए जरूर लीजिए क्योंकि गाओं का जो मिठाई होता है उसका टेस्ट कुछ अलगी होता है सेर में आप मिठाई खाए होंगे लेकिन गाओं का टेस्ट पूरा अलगी है अभी हम पहुंच गए जहाँ पर प्रभू पालकी पर बिराजमान है यह सामने देखिए बाबा बालूं के सर उनके साइड में स्री गोपड जीव और उस साइड में देखिए राइड साइड में मा और बाबा नीड़कंटेसर बिराजमान है साधी के बाद गाओं परिक्रमा करने के बाद यहां पर बिराजमान होते है उनके सामने आत्रसवेजी का जो फेस्टिवाल होता है यहीं पर होता है सामने देखिए बैरिकेट किया गया है यही पर आतसवाजी होगी आतसवाजी के लिए प्रोटेक्शन के लिए चारो और बैरिकेट किया गया है यही दोनों साइड में बैरिकेट में आतसवाजी होगी जो आतसवाजी होती है उसका नाम एक अठा चक्र वो उड का बना है होता है उसमें आत्तसवाजी का जो सामन रखा हुआ ते घूमता है मैं आगे आप लोगों को दिखाऊंगा केशे तैयारी भी हो रही है वो भी दिखाऊंगा ये सामने जिके प्रभु विराज माने उनके सामने बैरिकेड किया गया है यही पर आत्तसवाज कुछी देर में होने वाला है चले यहां एक बड़ा सा मार्केड लगा हुआ है मार्केड घूम लेते उसके बाद आतरस बेजी कहां पर तयारी हो रहे वह आप लोगों को में दिखाए हूंगा आपने पर दोग में देखए हुआ है ।ब साम के एक लाद बाद के लोगों कि लिगा है नहीं के लाद अचवार है क्या घुए है कुछा के लाद के लिग बाद के लिखिए है यहां जो बड़ा सा मार्केट लगा है यहां खाने पिने से लेकर सब खिलोना से लेकर हर प्रकार के चीज आप लोगों को यहां मिल जाएगी मार्केट गुमने के बाद चली अभी प्रभु के दर्सन कर लेते दर्सन करने के बाद यहीं पर तो आतसवाजी होगी उनकी तैयारी चल रही है क्यूंकि यहां कॉंपिटेशन होता है आतसवाजी का जो तैयारी चल रही है चलिए देखते कि में के एक जिद है आ 씨 आगरा कि झायरा कि ठ गटी होने कि करी ठाः बाला कि थाऊंत है कि आप लाश्फ एम इATA उत्थ्थिछ although जा बकों इल्च रव national एप इने खख ना electrode 150 अ हम कि दम्रीत खरें प्रे कि एंध्पग a के एमरत्था irgend अब आप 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 आपाना देखा है इसामने देखिए आत्यस बाजी के लिए जोरो सोरो से तैयारी चल रही है इन में से जो लोग सो भाग ले रहे हैं सबकी अलग-अलग तैयारी चल रही है इसके जो बना रहा है इसको काठा चक्र कहा जाता है उड़ से बना जाता है इसके अंदर बारूद रखा जाता है उसके बाद जहां पर अभी होने वाला है आगे आप लोगों को में दिखा हूँगा, दिखे एक उड में हो लोगा इसमें, एक पाइप के अंदर रखा जाता है, अगनी संजग बाद ये 100 के स्पीड में घूमता है, उसके अंदर से बहुत जोरो से साउंड निकलती है, अगनी और धुआ निकलता है, मैं भी दिखा कहां पर हो रहा है, अभी जो तयारी चल रही है, इसमें प्राटिस्वेट समय लोग करें, एक खुम में एक पाइप लगा है, इसके अंदर इसे रखा जाता है, अगनी संजग के बाद इसके अंदर जोरो से घुमता है, बैरिकेट किया गया है प्रोटेक्शन के लिए, लो कर लाए, मैं आगे आप लोगों को दिखाऊंगा, अभी सामने देखें, कुछी देर में मेला सुरू होने वाला है, पात्रसवाजी का फेस्टिवाल सुरू होने वाला है, इसके लिए अभी रेडी कर रहा है जो काठा चक्र को, जो पाटिस्पेड किया है, उनका काठा चक कर रहे, वो आके काठा चकर को यहां लगाएंगे, अभी इसके बाद थोड़ा पूजा होगा, इसको कभर किया जाएगा, अगनी संजे के बाद इसके अंदर अभी घूमेगा, देखें, इसके अंदर अभी घूमेगा, चलिए अभी गाउं के लोकों से बात कर लेते, जो फेस्टिबाल होता है, क्यूं होता है फेस्टिबाल? क्या वर्वर्श भुमूर्ष भुमूर्थ भुमूर्थ भरुए बंच्कोगुदाश से ब्यात्रा अभुदाम। अभाद बहुत दूम्दाम। परितो हुदू, चलिका अधे ब्यातरा ला इतिहाजी को फुस्टों में वे इला है, तिगर बाद पर इस्माग नाहांगा इसाउची तुल क्रूब्स आरा में सप्समें के शिषिय कृद्स जिसे में पैसी अके अचार बेसे में बकलतुंगा है इसाति किंबारे को कि आलेसं अचुंगा में उल्हाई नका को पोद्ट पवाध मरीत आते हैं प्रिभाहरा परामपरी का उस्थक को मनेगा पहें। विए आतासबाजीयो पहें। आफिए कुप आफ सीदिने प्रच्ट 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 अगर अगरा है अभी देखें और एक काठ चक्र लगा जा रहा है एक घुमने के बाद और एक यहां लगा की लगा जाए और जिनका आच्छा घुमता है देख रहते लोग नाच रहे तो जिनका आच्छा होगा इसमें वो नाच रहे है खुशी से अभी एक के बाद एसे लगा जाएगा अभी रात तक ही प्रेश्टिवाल चलेगा अभी ए लगाने के बाद अभी ए घुमेगा चले बाहर चले लगाने के बाद थोड़े दूर चले जाते हैं क्यों पास यहां खड़े होना से रिक्स की है तो दूर चले जाते हैं से बहुश। अब ये जो फेस्टिवाल चल रहा है हर साल चंपक 12 के दिन होता है प्रभु गोपाल जीव और मातार उक्मिन के साधी होता है साधी के खुसी में लोग आतसवाजी करते है जैसे हम लोग हमारा साधी रोग होता है आतसवाजी होता है यहां पगवान के साधी पर भी ऐसे खुसिया बनाया जाता है इस पोग्राम का फेस्टिवाल का आयजोन किया जाता है इस साले दो जुन दो होजार तेश को हुआ था फिर अगले साल इसी दिन को होगा चंपक 12 के दिने होता है देखें लोग खूसी से घूम रहे है जिसन का अच्छा घूम रहा है अत्रस बाइज यह जो काठ़ चकरे दिन का अच्छा घूम रहा है वो खूसी से घूम रहे है अब यह फेस्टिवाल रात तक चलेगा एक के बाद एक काठ़ चकरे यां लगा जाएगा लोग खूसी से इससे जूम रहे अगर किसी साल आपको समय मिले जरूर है देखने के लिए आएए इस साल अभी दो जून को अभी यह समत्थ हो गया है फिर अगले साल चंपक द्वादेशी के दिने होगा अभी चलते भूबने सर अगर मेरा भीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, सस्काइब जरूर कर दीजेगा मिलते हैं नेक्ट ब्लॉग पर जय यगन्नात